दुनिया के हर तीन में से एक व्यक्ति को शौचाले की सुविधा उपलब्ध नहीं है और इस वज़ा से दुनिया की एक अरब आबादी आज भी खुले में शौच को मजबूर है भारत में हर दो में से एक यानि करीब साथ करोड लोग आज भी खुले में शौच करते हैं जो दुनिया का साथ फिस्दी है हर व्यक्ति को कैसे शौचाले मुहिया कराया जाए इस पर विचार करने के लिए राजधानी में विश्व शौचाले सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है दो दिनों तक चलने वाले इस समेलन का उधातन सुमवार को केंद्रिय शहरी विकास मंत्री एम विंकईया नाइडू ने किया उन्होंने कहा कि खुले में शौच की समस्या से निबटने के लिए लोगों को जागरूख करने और देश में बड़े पैमाने पर सौचाले बनाने की जरूरत है उन्होंने कहा कि पिछले साल 2 अक्टूबर को देश भर में शुरू हुआ स्वच्छ भारत अभियान सबको सौचाले मुहया करापाने में मददगार साबित होगा दो हजार एक से ही विश्व शौचाले संगठन की ओर से दुनिया के अलग-अलग देशों में हर साल विश्व शौचाले सम्मेलन का आयोजन किया जाता है नई दिल्ली में चल रहा है दो दिवसिय विश्व शौचाले सम्मेलन में विभिन सरकारी और गैर सरकारी संगठनों के अलावा कई आध्यात्मिक नेता भी हिस्सा ले रहे हैं अधर विण अफंड दिल्ड पुछ उर्न एंटो आफ दिल्ड आप कर दो आट, लिए बनाधास इनकिता है इव पकुस एपके सब्सर एंटेस्पनी में आट मान। भारत में शौचालय की कमी एक बड़ी समस्या है और शौचालय सुविधा ना होने की वज़ा से 23 फीजदी लड़कियां पढ़ाई बीच में ही छोड़ने को मजबूर है गाउं में ये समस्या और भी गंभीर है और 70 फीजदी से अधिक ग्रामीन आबादी आज भी खुले में शौच करती है सब को शौचालय मुहिया करा कर ना केवल लोगों के स्वास्त को सुधारा जा सकेगा बलकि इस से देश की अर्थ ववस्था को भी मजबूत करने में मदद मिलेगी निशांत स्वारब, DD News, Delhi